हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, रिवाइज्ड आंसर की में कितने नंबर बढ़ सकते हैं, रिजल्ट आपका कब तक आएगा, next exam कब होगा। तो इन्हीं तीन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि रिवाइज्ड आंसर की जो आप लोगों की आएगी उसमें आपके कितने नंबर बढ़ सकते हैं। तो आप ये मान के चलिए कि एक या दो नंबर बढ़ सकता है। बहुत ही कम संभावना होती है कि आपके पाँच या छः नंबर बढ़ जाएं। ऐसा अभी तक नहीं हुआ है। ना ही आप ये मानना कोई आपसे ये कहे कि आपके आठ नंबर बढ़ सकते हैं, नौ नंबर बढ़ सकते हैं। ऐसा यदि कोई कहता है तो ये पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि आपके आंसर की में एक या दो नंबर ही बढ़ते हैं। कभी भी ऐसा नहीं होता है कि आठ से दस प्रश्न गलत हों और उन पर आपको नंबर मिल जाएं, ऐसा नहीं हो, होता है। एक या दो नंबर ही बढ़ते हैं। तो आप ये मान के चलिए कि एक या दो नंबर ही आपका बढ़ेगा। यदि कोई प्रश्न ऐसा होगा तो उसमें सभी को नंबर दिया जाएगा, तो एक या दो नंबर आप मान कर चलिए कि आपका बढ़ सकता है। अब बात कर लेते हैं कि रिजल्ट आपका कब तक आएगा। तो आप ये मान लीजिए कि पाँच अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। हर हाल में आपका रिजल्ट जो है पाँच अगस्त तक जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि आंसर की आने के एक हफ्ते में ही रिजल्ट जारी कर दिया जाता है। तो अगस्त के पहले वीक में मान के चलिए और पाँच तारीख तक तो आ ही जाएगा हर हाल में। तो पाँच तारीख आप मान के चलिए कि पाँच अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो दो पॉइंट ये थे। तीसरा पॉइंट क्या है कि आपका next exam कब होगा। बहुत लोग ऐसे होंगे जो एक या दो नंबर से फेल हो गए होंगे या जो साठ या सत्तर नंबर ही ला पाए होंगे। तो निराश मत होइए, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगला मौका आपको फिर से मिलेगा। अभी आप देख रहे हैं कि एग्ज़ाम जो है लगातार आपका कराया जा रहा है। बीस अगस्त को कराया गया था दो हज़ार तेईस में।
उसके बाद अगला आपका एग्ज़ाम कराया गया 21 जनवरी को, 21 जनवरी 2024 में। फिर इसके बाद आपका एग्ज़ाम कराया गया 7 जुलाई को। तो आप ये देख लीजिए, ये वाला जो एग्ज़ाम हुआ ये 20 अगस्त को हुआ था, तो ये एग्ज़ाम जनवरी में कराया गया। ये आप देख सकते हैं कि 7 जुलाई को ही करा लिया गया है। तो अगला जो आपका एग्ज़ाम है वह दिसंबर में होने की पूरी पूरी संभावना है, यानी दिसंबर लास्ट तक आपका एग्ज़ाम करवा लिया जाएगा, ये आप मानकर चलिए। तो जो लोग एग्ज़ाम दिसंबर वाला पहली बार देंगे या जो लोग इस बार एग्ज़ाम में फ़ेल हो गए हैं तो उन्हें बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको फिर से मौका मिलेगा दिसंबर में, तो आप अपनी तैयारी अभी से शुरू कीजिए। आप ये मत सोचा कीजिए कि नोटिफिकेशन आ जाएगा, फॉर्म फिल हो जाएंगे, उसके बाद पढ़ाई शुरू करेंगे, ये मत सोचिए। आपको यदि एग्ज़ाम क्लियर करना है तो आपको अभी से पढ़ना होगा, क्योंकि जुलाई तो ख़त्म ही होने वाला है, लास्ट चल रहा है, 29 आज डेट हो चुकी है। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, कुल 5 महीने का आपके पास समय है। पूरा 5 महीने का समय भी नहीं है, क्योंकि दिसंबर में हो सकता है 10-15 तारीख में एग्ज़ाम करवा लिया जाए या लास्ट में करवा लिया जाए, तो लगभग 5 महीने का आपके पास समय है। तो आप लोग अपनी तैयारी अभी से शुरू कीजिए, क्योंकि जो लोग एग्ज़ाम दे चुके हैं उन्हें पता होगा कि पहले से अब जो है एग्ज़ाम का जो स्तर है धीरे-धीरे प्रश्न जो है तरीका बदल रहा है। अब आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन का जो लेवल है वो धीरे-धीरे बढ़ रहा है। तो आप लोगों को अपनी तैयारी अभी से शुरू करनी है। कुल मिलाकर मेरा कहने का यही मतलब है। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न ये भी आया होगा कि आपका जो next exam होगा वो ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा, ये बात आपके दिमाग में आई होगी, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो अभी आप देख, देख रहे हैं कि 20 अगस्त वाला एग्ज़ाम ऑफलाइन हुआ, 21 जनवरी वाला ऑफलाइन हुआ, 7 जुलाई वाला ऑफलाइन हुआ। तो अभी तो ये मान के चलिए कि दिसंबर वाला एग्ज़ाम भी आपका ऑफलाइन ही होगा और फिर नोटिफिकेशन आने के बाद सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि सिलेबस में क्या चेंजमेंट हुए हैं या आपका एग्ज़ाम किस तरीके से कराया जाएगा। ये सब बातें नोटिफिकेशन आने तक, यानी नोटिफिकेशन आने के बाद आपको क्लियर हो जाएंगी। तो अभी आप ये मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम ऑफलाइन ही होगा।
और जिन लोगों ने इस बार एग्ज़ाम क्लियर कर लिया है, यानी जो हंड्रेड प्लस मार्क्स लाए हैं और उससे ज़्यादा भी लाए हैं, तो उनको तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत है ही नहीं। रिवाइज्ड आंसर की आती है, एक दो नंबर बढ़ता है तो अच्छी बात है, कम हो जाता है तो भी उनके लिए कोई परेशानी वाली बात नहीं है, क्योंकि वो लोग जो बॉर्डर लाइन है उससे काफ़ी आगे हैं, तो उन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बॉर्डर लाइन यानी कि जो लोग 89 पे हैं, 82 पे हैं, तो परेशानी इन लोगों को है। 82 वालों का यदि एक कम हो जाता है तो वो क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, 89 वालों का यदि एक बढ़ जाता है तो वो क्वालिफाई कर जाएंगे, तो इन लोगों को परेशानी होती है। बाकी जो लोग 100 प्लस हैं उनको कोई भी परेशानी नहीं है। और जो पास हो गए हैं उनके लिए तो आगे और भी कई रास्ते खुल गए हैं। केवीएस में यदि वैकेंसी आती है तो वो केवीएस में अप्लाई कर पाएंगे, एनवीएस में आती है तो वो एनवीएस में अप्लाई कर पाएंगे। तो उनके लिए तो बहुत रास्ते खुल गए हैं जिन्होंने CTET exam क्लियर कर लिया है। उनके स्टेट में कोई वैकेंसी आती है तो वो वहाँ पर भी अप्लाई कर पाएंगे। यानी सीटेट करने के फ़ायदे तो हैं ही, और जो लोग पास नहीं हुए हैं तो वो भी निराश ना हो, आपकी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी। नेक्स्ट ctet exam में आप ज़रूर पास होंगे, बस आप अपनी मेहनत और तैयारी जो है अभी से शुरू कर दीजिए। ये तो आपको पता है ही कि बिना पढ़े कोई भी एग्ज़ाम आपका क्लियर नहीं होता है और एक दो महीने पर्याप्त नहीं होते हैं किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। तो आपको अभी से पढ़ना है, दृढ़ संकल्प लेना है कि इस बार आपको एग्ज़ाम पास होना है। तो ये तीन महत्वपूर्ण बिंदु थे जिन पर चर्चा करने के लिए ये वीडियो मैंने बनाया था कि आपके रिवाइज्ड आंसर की में दो या एक या दो नंबर आपका बढ़ सकता है। आपका रिजल्ट जो है पाँच अगस्त तक आने की संभावना है और नेक्स्ट एग्ज़ाम आपका दिसंबर में होने की संभावना। आगे कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो मैं फिर से आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगी। तब तक के लिए बाय बाय।